जम्मू_कश्मीर के उपराज्यपाल बनाए गए manoj sinha की एक तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। इस तस्वीर में एक तरफ pm modi बैठे हैं और दूसरी तरफ manoj sinha, बीच में खुद राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद हैं। manoj sinha के समर्थक गाजीपुर के व्हाट्सएप ग्रुप्स और फेसबुक, ट्विटर जैसे प्लेटफॉर्म पर इस तस्वीर को शेयर कर रहे हैं। असल में ये तस्वीर एक खास बैठक की है। आप देख सकते हैं कि इसमें manoj sinha के अलावा अन्य नेता भी मौजूद दिख रहे हैं। आपको बता दें कि ये नई शिक्षा नीति पर राज्यपालों की कॉन्फ्रेंस की तस्वीर है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और pm modi ने भी इस कॉन्फ्रेंस को संबोधित किया। आपको बता दें कि ये नई शिक्षा नीति पर राज्यपालों की कॉन्फ्रेंस की तस्वीर है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और pm modi ने भी इस कॉन्फ्रेंस को संबोधित किया। इसमें राज्यपालों के अलावा विश्वविद्यालयों के कुलपति भी शामिल हुए थे। आपको बता दें कि जम्मू_कश्मीर का उपराज्यपाल बनाए जाने के बाद manoj sinha और सत्ता के केंद्र दिल्ली के बीच का कनेक्शन और बढ़ गया है। जम्मू_कश्मीर में भी manoj sinha की कार्यशैली की व्यापक चर्चाएं शुरू हो गई हैं। कश्मीर में स्थानीय लोगों से बेहतर संवाद के लिए manoj sinha हेलीकॉप्टर की बजाय सड़क मार्ग को अपना रहे हैं। उनका ये कदम सूबे में लोगों का ध्यान अपनी ओर खींच रहा है। पिछले दिनों manoj sinha ने कश्मीर से सिविल सेवा में चयनित हुए दो युवाओं से मुलाकात की थी। समाज के सारे वर्गों से उनका इस तरह का संवाद चालू है। manoj sinha लगातार घाटी में विकास कार्यों की समीक्षा कर रहे हैं। इसके लिए वो अलग-अलग इलाकों के दौरे भी नियमित कर रहे हैं। ऐसे ही एक दौरे में वो पिछले दिनों पुलवामा पहुंचे थे। इस बीच manoj sinha के साथ काम कर चुके 1996 बैच के आईएएस नीतेश्वर कुमार एक बार फिर उनके साथ हो लिए। असल में नीतेश्वर कुमार को उपराज्यपाल manoj sinha का मुख्य सचिव बनाया गया है। अब देखना यह है कि कश्मीर में manoj sinha और उनके भरोसेमंद अफसर की रणनीति कितनी कारगर साबित होती है। ऐसी ही और भी खबरों के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं।